जय श्री कृष्णा दोस्तों, SD. birjwasiRasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ही होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ गर्मियों की स्पेशल rayta रेसिपी, जो मैं बनाने वाली हूँ बिल्कुल पहाड़ी स्टाइल में। इस रेसिपी में आज हम बनाने वाले हैं दो रायते। एक rayta हम बनाएंगे आलू का और दूसरा rayta हम बनाने वाले हैं खीरे का। खीरे का rayta बनाएंगे हम पहाड़ी नमक के साथ में, बिल्कुल पहाड़ी स्टाइल में। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा देर न करते हुए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे मेरा निवेदन है, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मैं कोई भी नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। साथ ही मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर गैस पर चढ़ाया है मैंने एक तवा और तवे पर मैं डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच जीरा। इसको हम कुछ सेकंड के लिए रोस्ट करेंगे। जब ये थोड़ा सा रोस्ट हो जाए तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच धनिया। धनिया मैंने यहाँ पर साबुत लिया है, आपको भी साबुत धनिया ही यूज़ करना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच ही सौंफ। सौंफ के साथ ही आधा चम्मच ही हमें यहाँ पर अजवाइन डालनी है। अभी हम इसको कुछ सेकंड के लिए रोस्ट करेंगे। इसे कुछ सेकंड रोस्ट करने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च यहाँ पर आप करीबन बीस पच्चीस ले सकते हो। उस गैस का फ्लेम हमें स्टेज पर रखना है स्लो। अब इसमें मैं डाल रही हूँ छः लौंग। यहाँ पर मैंने छः ही लौंग ली हैं, आप इसमें थोड़ी सी एक्स्ट्रा भी ले सकते हो, सात आठ लौंग डाल सकते हो, लेकिन इसका फ्लेवर फिर इसमें तेज़ हो जाएगा तो इससे ज़्यादा इसमें नहीं डालनी है। तो इन सब चीज़ों को हम अच्छे से करेंगे रोस्ट और जब इनमें से एक अच्छी सी सौंधी सौंधी खुशबू आने लग जाए तब हम गैस का फ्लेम कर देंगे ऑफ। तो इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ मिंट पाउडर, और मिंट पाउडर आप घर पर ही बनाकर तैयार कर सकते हो। ये पुदीने का पाउडर है, इसे सुखाकर और घर पर तैयार कर लें। इसी के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ, अभी इसमें डालेंगे वन फोर्थ चम्मच हींग। हींग की क्वांटिटी आप यहाँ पर थोड़ी एक्स्ट्रा भी ले सकते हो क्योंकि रायते में हींग का फ्लेवर अच्छा लगता है, लेकिन मैं इसमें बाद में भी थोड़ी हींग ऐड करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पर थोड़ी कम ही ली है। एक चीज़ का आपको यहाँ पर ख़ास ख्याल रखना है, वो मैं आपको दोबारा बता रही हूँ कि इस स्टेज पर आपको फ्लेम बिल्कुल ऑफ रखना है और ऑफ फ्लेम पे ही हमें इसमें हींग और पुदीना ऐड करना है। अब सभी साबुत मसालों को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तब हम इसे एक मिक्सी के जार में डालेंगे। मिक्सी के जार में मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच काला नमक, साथ ही आधा चम्मच सफ़ेद नमक, और उसी में हमने अपने सभी साबुत मसाले डाल दिए हैं। अब हम इनका एक फाइन पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। मिक्सी को आप यहाँ पर पल्स मोड पर चलाएं जिससे हमारा पाउडर अच्छे से बने, और हम यहाँ पर सूखा पाउडर बना रहे हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा ड्राई पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। इसे हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं।
इस पाउडर को आप एक बार बनाने के बाद चार से पाँच महीने के लिए स्टोर कर सकते हो। इसे स्टोर आप किसी कांच की बोतल में कर सकते हो या फिर किसी एयर टाइट कंटेनर में। मैंने यहाँ पर ये रायते के लिए ड्राई पाउडर बनाकर तैयार किया है। मैं इसको डालने वाली हूँ आलू के रायते में। आप इसे आलू के रायते में या बूंदी के रायते में यूज़ कर सकते हो। इसी के साथ मैं बनाने वाली हूँ यहाँ पर पहाड़ी नमक, जिसको हम गीला मसाला भी बोल सकते हो। पहाड़ी नमक बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ चम्मच जीरा। उसी के साथ मैं इसमें ले रही हूँ कुछ खड़ी लाल मिर्च। लाल मिर्च का हमें यहाँ पर इसमें से बीज निकाल देने हैं ताकि ये ज़्यादा तीखी ना रहे। उसी के साथ मैंने यहाँ पर लिया है कुछ मिंट। मिंट मैंने यहाँ पर फ्रेश लिया है। इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिए कम से भी कम तीस कलियाँ लहसुन की। इसी के साथ मैंने इसमें ऐड किए वन फोर्थ चम्मच हींग और साथ में एक चम्मच नमक और उसी के साथ दो हरी मिर्च। तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच हरी चटनी। अगर आपके पास में हरी चटनी नहीं है तो फिर आप इसमें एक चम्मच हरा धनिया और साथ में एक स्लाइस बस कैरी की यूज़ कर लेना, उससे आपका काम हो जाएगा। उसी के साथ मैंने इसमें यूज़ किया है आधा चम्मच काला नमक। अभी हम इन सब चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे। अगर आप चाहो तो इन्हें मिक्सी के ग्राइंडर जार में भी पीस सकते हो, लेकिन मैं इसे पीस रही हूँ सिलबट्टे पर, जिससे इसमें बिल्कुल पहाड़ी वाला टेस्ट आएगा। जब हमारा मसाला पिस जाए, जब ये बिल्कुल लास्ट स्टेज पर हो, तब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ चम्मच हल्दी। हल्दी यहाँ पर यूज़ करने के दो कारण है। एक तो इससे हमारा मसाला ख़राब नहीं होगा, इसे हम ज़्यादा टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं। इसमें हमने नमक और हल्दी दोनों चीज़ों का ज़्यादा ही यूज़ किया है, इससे हमारा मसाला ख़राब नहीं होता है। और नमक भी आपको इसमें ज़्यादा क्वान्टिटी में ही यूज़ करना है। पहाड़ी मसाले में नमक और लहसुन की मात्रा ज़्यादा होती है तो उसी से इसका टेस्ट निखर कर आता है। अभी आप देख सकते हो कि मसाला हमारा पिस चुका है। अब हम इसे एक कटोरी में या फिर किसी कंटेनर में निकाल लेते हैं और इसे हम स्टोर कर कर रख देंगे। ये मसाला मैंने बना, यहाँ पर बनाया है खीरे के रायते के लिए और इसे हम खीरे के रायते में ही यूज़ करने वाले हैं। इस मसाले का यूज़ आप हरे साग में कर सकते हो। इसी के साथ आप कोई भाजी बना रहे हो तो उसमें भी कर सकते हो और या फिर आप कोई चाट बना रहे हो तो उसमें इस मसाले का यूज़ करें, इससे उसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अभी हम बनाते हैं रायता। रायता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक खीरा लिया है। खीरे को हम पील कर रहे हैं और मैं यहाँ पर सिर्फ तीन लोगों के लिए रायता बना रही हूँ, तो उसके लिए हमें सिर्फ एक खीरा ही लगेगा। अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो फिर आप ज़्यादा खीरा का यूज़ करें। खीरे को पील करने के बाद आप इसे दोनों साइड से कट कर लें और इसे आप थोड़ा सा टेस्ट कर लें, कभी ये कड़वा तो नहीं है। तो फ्रेंड्स, अभी मैंने यहाँ पर लिया है कद्दूकस और कद्दूकस से मैं खीरे को कस रही हूँ। खीरे को आपको बारीक नहीं कसना है, इसे आपको थोड़ा मोटा ही रखना है, जिससे आपके रायते में जब ये मुंह में आए तो कुछ चंक्स आए, जिससे खाने में टेस्टी लगे।
तो खीरे को मैंने कस लिया है और अभी मैंने यहाँ पर लिया है एक बाउल और बाउल में मैं ले रही हूँ चार बड़े चम्मच दही। दही मैंने यहाँ पर फ्रेश ली है, आपको भी दही बिल्कुल फ्रेश ही लेनी है, दही खट्टी नहीं होनी चाहिए। दही को हम करेंगे स्मूथ। दही को स्मूथ करने के लिए आप किसी मिक्सर का यूज़ कर सकते हो या फिर किसी हैंड ग्राइंडर का, जैसे मैंने यहाँ पर एक हैंड ग्राइंडर का यूज़ किया है। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स कि दही हमारे यहाँ पर बिल्कुल स्मूथ हो चुकी है। अब हम इसमें मिलाने वाले हैं खीरे को, जो हमने कसकर तैयार किया था। खीरे का हमें यहाँ पर पानी नहीं निकालना है, इसे हमें खीरे के पानी समेत ही दही में डालना है। अब हम इसमें डालने वाले हैं उस मसाले को जो हमने सिलबट्टे पर पीस कर तैयार किया था। इस मसाले से इस रायते का टेस्ट बहुत अच्छा निखर कर आता है। आप इसे एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें और हमें इस रायते में और कुछ डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसी मसाले से ये rayta बहुत अच्छा बनेगा। और हाँ फ्रेंड्स, khere ka rayta थोड़ा पतला होता है, अगर आपका rayta गाढ़ा है तो आप उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दें। तो जब भी आप rayta बनाएं एक बार इस तरीके से khere ka rayta ज़रूर बनाएं। अभी मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा रोस्टेड जीरा। khere ka rayta हमारा बनकर तैयार है। अभी हम बनाते हैं नंबर दो rayta, मतलब आलू का rayta. आलू का rayta बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए बॉयल आलू और ये यहाँ मैं एक ही आलू यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ यहाँ पर दो कटोरी ही rayta बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आलू का छिलका निकाल लेंगे। सीधी लैंग्वेज में बताऊं तो आप यहाँ पर आलू को कर दें टकला। उसी तरीके से आप खीरे को भी टकला कर लें, मतलब उसे छील लें। और यहाँ पर मैंने बहुत थोड़ा खीरा लिया है, इसे आप स्लाइसेस में कट कर लें। इसके बाद आपको इसके छोटे-छोटे पीस करने हैं। खीरे को बिल्कुल फाइन चॉप करना है, जितना आप फाइन कर सको उतना ही फाइन चॉप करना है इसे हमें। बस इसके चंक्स हमारे मुंह में आने चाहिए, उससे ज़्यादा ये बड़ा नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से फ्रेंड्स अभी हम प्याज की चॉपिंग कर लेंगे। प्याज को भी हमें बिल्कुल फाइन चॉप करना है। इसके बाद मैं कर रही हूँ यहाँ पर हरी मिर्च की चॉपिंग। हरी मिर्च को भी मैं यहाँ पर फाइन चॉप कर रही हूँ। आप चाहें तो हरी मिर्च को कूट कर भी डाल सकते हो। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है उबला हुआ आलू। आलू के हम यहाँ पर पीस कट कर लेंगे और इसके हमें ज़्यादा बड़े पीसेस नहीं रखने हैं, छोटे-छोटे ही करने हैं। आलू को कट करने के बाद मैंने गैस पर रखा है एक फ्राई पैन और फ्राई पैन में मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक चम्मच घी और ये घी देसी घी लिया है। आप यहाँ पर रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हो या फिर आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हो वो यूज़ कर सकते हो। घी को गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे उन कटे हुए आलूओं को। आपने कई बार उबले हुए आलू का rayta तो खाया होगा, लेकिन इस तरीके से कभी नहीं खाया होगा। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। आलूओं को आप थोड़ा सा फ्राई कर लें। इसे हमें यहाँ पर हल्का ही फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना है। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है, यहाँ पर आलू मैंने बिल्कुल ठंडे लिए थे, तो आपको आलू ठंडे ही लेने हैं। rayta बनाने से कम से भी कम दो घंटे पहले आप आलू बॉईल कर लें।
तो आलू हमारे अच्छे से सौटे हो चुके हैं। अभी हम इन्हें रख देते हैं साइड में। और मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है, इसमें मैंने लिया है ढाई चम्मच दही। दही मैंने आपको पहले ही बताई है कि ये खट्टी नहीं लेनी है, बिल्कुल एकदम फ्रेश दही है। दही को हम करेंगे स्मूथ। उसी के साथ अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं आलूओं को। आलूओं को ऐड करने के बाद हम उन सब्जियों को ऐड करेंगे जो हमने यहाँ पर काट के रखी थी और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। सब्जियों को ऐड करने के बाद फ्रेंड्स मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच मसाला और भरकर एक चम्मच मसाला ऐड करना है। ये वही मसाला है जो हमने बनाकर तैयार किया था। इससे हमारा rayta बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। इसके बाद मैं लगाने वाली हूँ रायते में एक हल्का सा तड़का। यहाँ पर हमें ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करने हैं क्योंकि मसाले काफ़ी ऐड हो चुके हैं। तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक मिट्टी का दिया और इसमें मैंने डाला है बिल्कुल हाफ टी स्पून घी और उसी में मैं यूज़ कर रही हूँ जीरा। जब हमारा ये जीरा चटकने लगे तब हमें यहाँ पर गैस को कर देंगे लो और उसमें हम डालेंगे हींग। हींग मैंने यहाँ पर सिर्फ एक पिंच ही ली है क्योंकि हम पहले भी हींग यूज़ कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स तड़का हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसे डालने वाले हैं अपने रायते में और रायते को हम यहाँ पर ढक देंगे कम से भी कम पाँच से चार मिनट के लिए। आप उसे इस तरीके से हिलाएं जिससे इसमें अच्छा सा फ्लेवर आएगा। अगर इस तरीके से हम रायते में तड़का लगाते हैं तो उसमें वही वाला फ्लेवर आता है जो गांवों में बनाया जाता था मिट्टी के चूल्हे पर, जो हमारी दादी मम्मी बनाया करती थी। रायते में फ्रेंड्स हल्का सा फ्लेवर लाने के लिए मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून जितना रोस्टेड जीरा ऐड किया है। तो अभी मुझे पता है rayta तो आपने कई बार खाया होगा, लेकिन इस तरीके से rayta शायद ही खाया होगा। तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं क्योंकि ये वही वाला rayta है जो हमें रेस्टोरेंट में मिलता है। तो इन दोनों गर्मियों के ठंडे ठंडे रायते के साथ मैंने यहाँ पर बनाया है लच्छा पराठा। अगर आपको लच्छा पराठा बनाना नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर ज़रूर बताएं ताकि मैं उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर सकूं। आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर देना लाइक, साथ में चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कर देना। इसी के साथ मैं लेती हूँ आपसे विदा और मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ में। तब तक आप ये rayta बनाएं और इसका टेस्ट एंजॉय करें।